देश में सोयाबीन की बिजाई क्षेत्र में अच्छी बढ़ोतरी होने तथा विदेशों से सस्ते तेल का आयात जारी रहने के साथ साथ सोया मील की घरेलू और निर्यात मांग कमजोर पड़ने से प्रोसेसिंग प्लांटों में सोयाबीन की भी मांग कमजोर पड़ गई है और कीमतों में गिरावट आ चुकी है। उधर अमेरिकी कृषि विभाग की अगस्त महीने की रिपोर्ट के मुताबिक वैश्विक तिलहन उत्पादन वर्ष 2022-23 में तकरीबन 30 लाख टन बढ़कर चौसठ करोड़ 60 लाख टन रहने का अनुमान है। सोयाबीन, रैपसीड और सनफ्लावर का उत्पादन बढ़ने से कॉटन सीड और मूंगफली के घटने वाले उत्पादन की भरपाई हो जाएगी, ऐसा अनुमान है। उधर अगर अंतिम स्टॉक की बात करें तो चाइना और अर्जेंटीना में सोयाबीन और ऑस्ट्रेलिया में रैपसीड का स्टॉक बढ़ने से अंतिम स्टॉक बढ़ने की संभावना है। यूएसडीए ने सोयाबीन का औसत दाम वर्ष 2022-23 के लिए पाँच पर पाँच सेंट घटाकर चौदह दशमलव तीन पाँच डॉलर प्रति बुशेल किया है, जबकि यूएसडीए ने सोयाबीन का औसत दाम वर्ष 2021-22 के लिए पाँच सेंट कम कर तेरह दशमलव तीन जीरो डॉलर प्रति बुशेल किया था। यूएसडीए ने वर्ष 2022-23 में समूची दुनिया में सोयाबीन का उत्पादन उनतालीस करोड़ सत्ताईस लाख टन रहने का अनुमान लगाया है और यह अनुमान बीते महीने उनतालीस करोड़ तेरह लाख टन था, जबकि वर्ष 2021-22 में 35 करोड़ 27 लाख टन सोयाबीन का उत्पादन रहने का अनुमान लगाया गया था, जबकि वर्ष 2020-21 में समूची दुनिया में सोयाबीन का उत्पादन अनुमान 36 करोड़ चौरासी लाख टन था। वहीं वर्ष 2022-23 में अमेरिका में सोयाबीन उत्पादन अनुमान 12 करोड़ 33 लाख टन आंका गया है, जो कि वर्ष 2021-22 में 12 करोड़ 7 लाख टन रहा था। वहीं वर्ष 2020-21 में यह 11 करोड़ सैंतालीस लाख टन अनुमान लगाया गया था, जबकि ब्राजील में वर्ष 2022-23 में सोयाबीन उत्पादन 14 करोड़ 90 लाख टन रहने का अनुमान है, जो वर्ष 2021-22 में 12 करोड़ 60 लाख टन रहा था। वहीं अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन वर्ष 2022-23 में सोयाबीन का उत्पादन 5 करोड़ 10 लाख टन रहने का अनुमान लगाया गया है, जो कि वर्ष 2021-22 में 4 करोड़ 40 लाख टन रहा था, जबकि वर्ष 2021-22 में अनुमान 4 करोड़ बासठ लाख का लगाया गया था। वहीं चीन में भी सोयाबीन का उत्पादन वर्ष 2022-23 में एक करोड़ चौरासी लाख टन रहने का अनुमान लगाया गया है, जो कि वर्ष 2021-20 में एक करोड़ चौंसठ लाख टन रहने का अनुमान था।
चीन में वर्ष 2020-21 में सोयाबीन का उत्पादन एक करोड़ छियानवे लाख टन रहा है। यूएसडीए का कहना है कि वर्ष 2022-23 में चीन का सोयाबीन आयात 9 करोड़ 80 लाख टन रहने की संभावना है। यह आयात वर्ष 2021-22 में 9 करोड़ टन रहने के आसार हैं। अमेरिकी कृषि विभाग के मुताबिक भारत में वर्ष 2022-23 में सोयाबीन का उत्पादन 115 लाख टन रहने का अनुमान जताया गया है। यह उत्पादन वर्ष 2021-22 में 119 लाख टन और वर्ष 2020-21 में की बात करें तो वहां पर 104 लाख टन रहा था, जबकि भारत में वर्ष 2022-23 में 100 लाख टन सोयाबीन क्रश होने का अनुमान लगाया गया है, जो कि वर्ष 2021-22 में पिचानवे लाख टन के आसपास रहा था, जबकि वर्ष 2020-21 में यह पिचानवे लाख टन देखने को मिला था। वहीं समूची दुनिया में वर्ष 2022-23 में सोयाबीन का अंतिम स्टॉक की अगर बात की जाए तो अंतिम स्टॉक 10 करोड़ 14 लाख टन रहने का अनुमान लगाया गया है, जबकि बीते महीने यह अनुमान 9 करोड़ छियानवे लाख टन का था, जिसे अब बढ़ा दिया गया है। सोयाबीन का अंतिम स्टॉक वर्ष 2021-22 की अगर बात करें तो 8 करोड़ सत्तानवे लाख टन का अनुमान लगाया गया था और वर्ष 2020-21 में दुनिया भर में सोयाबीन का अंतिम स्टॉक 9 करोड़ अठानवे लाख टन रहा है। ऐसे में माना जा रहा है कि सोयाबीन की बिजाई बढ़ने के साथ साथ मांग कमजोर होने के चलते आगे भी कीमतों पर दबाव बना रह सकता है। Bureau report, market times TV.